दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT को लेकर छात्रों को झटका के बारे में, क्योंकि चयन बोर्ड के माध्यम से कुछ ऐसा ही किया गया है जिसको लेकर छात्रों को झटका लगना तय है। साथ ही अगर बात की जाए नई AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, अगर आप सभी ने हमारे रेगुलर वीडियोस देखे होंगे तो मैंने आपको जानकारियां दी थी कुछ समय पहले AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में अधिकारियों के माध्यम से, जिसमें आप सभी को बताया था कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का एक नया विज्ञापन जारी होगा जो कि आने वाले बीएड और बीटीसी अभ्यर्थियों के लिए एक और नई शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिलेगी। पिछली जो भर्ती निकाली गई थी अठारह सौ चौरानवे पदों पर देखने के लिए मिली थी, लेकिन इस भर्ती को काफ़ी लंबा समय निकल गया और अभी तक ये भर्ती पूरी नहीं हुई। और उत्तर प्रदेश के अंदर लगातार AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के पद पहले से ही खाली थे, अब उसी के संबंध में जानकारी देखने के लिए मिलती है। इसके साथ ही आपको जानकारी दी जाएगी AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर। साथ ही अगर बात की जाए विषयवार मेरिट को लेकर, तो एक एक करके सारी जानकारी हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे अपनी चारों अपडेट के बारे में। ये चारों अपडेट आप सभी को एक ही पेज पे देखने के लिए मिलेगी, तो वीडियो को स्किप करके आगे बढ़ाने की कोशिश मत करना, बाद में आपको कंफ्यूजन हो सकती है। हम बात कर लेते हैं नई AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में, साथ ही AIDED JUNIOR के खाली पदों के बारे में। अब ये तो मैंने आप सभी को पहले से ही बताया था कि जो AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होने वाला था, पहले समाचार पत्रों में बताया जाता था कि 5000 पद खाली हैं, बाद में क्या हुआ कि 4000 पदों पर गाड़ी आ गई, फिर उसके बाद उनतालीस सौ पद आपको देखने के लिए मिले, फिर बाद में धीरे धीरे करके उनतालीस सौ के बाद जब भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ तो सरकार ने सिर्फ अठारह सौ चौरानवे पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया। इसका मतलब ये नहीं है कि इतने पद खाली थे, मतलब ये था कि पद तो इतने भी खाली थे, पद इतने भी थे और पद इतने भी थे, लेकिन इनके ना आने की वजह क्या थी? प्रबंध तंत्र। क्योंकि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती पहले नहीं हुआ करती थी, पहले यहाँ पर प्रबंधकों के माध्यम से कर दी जाती थी। अब उसमें समस्या ये देखने के लिए मिलती थी कि जो भर्तियाँ हुआ करती थी उसके अंदर यहाँ पे जो घोटाले के आधार पे किसी को भी चाचा ससुर या फिर नाती पोता जो भी होते हैं उन सभी को शिक्षक बना दिया जाता था। अब क्या हुआ, सरकार ने कहा कि हम तो शिक्षक भर्ती के माध्यम से करेंगे, तो उन्होंने खाली पदों की संख्या नहीं भेजी। पहले पूछा 5000, दूसरे 4000, फिर उनतालीस सौ, बाद में अठारह सौ चौरानवे हो गए। लेकिन अभी भी शिक्षकों के पद बहुत ज़्यादा खाली हैं। उसी के संबंध में यहाँ पर नई और पुरानी दोनों भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है, जिसको लेकर हम कवर करते हैं। लिखा हुआ है कि सरकार की जो राह है वो कांटों भरी देखने के लिए मिलेगी शिक्षक भर्ती को लेकर। अगर बात की जाए शिक्षकों के पंद्रह सौ चार प्रधानाध्यापक के तीन सौ नब्बे पदों के लिए भर्ती देखने के लिए मिलने वाली है।
प्रदेश की अगर बात की है, तीन हज़ार उनचास सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल शिक्षकों की अगर बात की जाती है, पंद्रह सौ चार सहायक अध्यापक और प्रधान अध्यापक के तीन सौ नब्बे पदों की भर्ती की जो डगर है वो सरकार के लिए कांटों भरी देखने के लिए मिलेगी। हाईकोर्ट के आदेश पर परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से लिखित परीक्षा का परिणाम तो जारी कर दिया गया, लेकिन अभी तक यहाँ पे आगे की कार्रवाई आप सभी को देखने के लिए नहीं मिली है। अब यहाँ पे एक समस्या और देखने के लिए मिलती है, वो होती है आपकी मेरिट के बारे में। मैं आपको आगे बताता हूँ। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि किस तरीके से आरक्षण लगाया जाएगा, इसके बारे में सरकार कंफ्यूज है। इस भर्ती के आरक्षण स्कूल जिला स्तर पर लगेगा या फिर राज्य स्तर पर, इसको लेकर अभी तक तय नहीं हुआ है। दिसंबर 2019 में जारी उत्तर प्रदेश मान्यता बेसिक जूनियर हाई स्कूल, जिसको नियमावली उन्नीस सौ अठहत्तर हम कहते हैं, अध्यापकों की भर्ती नियम और शर्तों को लेकर आरक्षण व्यवस्था स्थिति साफ नहीं है। स्कूल स्तर पर आरक्षण लागू नहीं हो सकता क्योंकि प्रत्येक स्कूल में एक प्रधान अध्यापक और तीन सहायक अध्यापक स्वीकृत हैं। नियम के अनुसार चार पदों पर आरक्षण लागू नहीं होता है। कुल विज्ञापित पदों के सापेक्ष अगर बात की जाए, जिला स्तर पर आरक्षण लागू करने के लिए उहापोह की स्थिति बनी हुई है। तो पहली सबसे बड़ी समस्या क्या है आरक्षण की, कि भाई इसमें आरक्षण कैसे लगाया जाए। अब देखो, आमतौर पर भर्तियों में आरक्षण कैसे लगता है वो आप सभी जानते हैं, है ना। अब दूसरी समस्या क्या है इसकी विषयवार मेरिट को लेकर। अगर मेरिट विषयवार नहीं बनती है तो मैथ और साइंस वाले छात्रों के लिए इससे बुरी बात कुछ नहीं हो सकती है। जब ये भर्ती बीच में लटकी हुई थी, मैंने एक दिन वीडियो बनाया था, आपको मैंने ये कहा था कि कुछ अधिकारियों ने मुझे ये भी कहा है कि जो मेरिट है वो कॉमन बनाई जा सकती है। अगर कॉमन मेरिट को लेकर जब मैंने बताया था तो बहुत सारे छात्रों ने उस समय मुझसे ये कहा था कि सर ऐसा कुछ नहीं है, आपको किसी अधिकारी ने ऐसे ही बोल दिया होगा। उसके बाद में क्या हुआ कि अधिकारी बोलना बंद हो गए। उसकी वजह ये भी रही कि कहीं छात्र धरना प्रदर्शन ना कर दें। लेकिन मैंने आपको लगभग छः सात महीने पहले एक वीडियो में अवश्य बताया था कि अधिकारी कहीं ना कहीं कुछ घोटाला कर सकते हैं और विषयवार मेरिट नहीं बना सकते हैं। अगर विषयवार मेरिट नहीं बनती है तो मैथ और साइंस वालों के लिए तो बहुत बड़ा झटका होगा, क्योंकि ये सबसे बड़ा झटका ये है कि उनको यहाँ पे इतना बड़ा टफ पेपर देने के बाद में उनको मिला क्या, कुछ नहीं। यहाँ पे देखिए, विषयवार परीक्षा करवाई गई, लेकिन राज्य स्तरीय मेरिट बनेगी। एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती के लिए विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान और भाषा, जिसको हिंदी, अंग्रेजी व संस्कृत कहते हैं, लिखित परीक्षा अलग-अलग करवाई गई। लेकिन भर्ती के लिए मेरिट विषयवार न बनाकर राज्य स्तरीय मेरिट बनाई जा रही है। शासन आदेश में विषयवार मेरिट को लेकर स्थिति साफ नहीं है। ऐसे में विज्ञान और गणित के अधिक अभ्यर्थी मेरिट में आने के बाद भी विवाद हो सकता है। अब समस्या तो आप सभी समझ ही गए जो मैं आपको समझाना चाहता था कि अगर आपकी विषयवार मेरिट नहीं बनती है तो एडेड जूनियर वाले जो मैथ और साइंस वाले अभ्यर्थी होंगे उनके लिए बहुत बुरा देखने के लिए मिलेगा। और इसके लिए मैंने आगाह भी किया था, अधिकारियों ने एक बार मुझे बातों बातों में जानकारी दी थी। अब आप सभी के सामने सड़कों पर भी आनी शुरू हो गई है। अब अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर मेरिट विषयवार नहीं बनती है तो मैथ और साइंस वालों के लिए बड़ा नुकसान है। चलिए बात कर लेते हैं एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के रिक्त पदों के बढ़ने के बारे में, साथ ही नई एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर।
यहाँ पे आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि दो साल से रिक्त हुए पद जोड़ने को लेकर विवाद है। आप जानते हैं कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर पद जोड़े जाने की मांग की जा रही थी। उस समय भी मैंने आप सभी को बताया था कि सरकार का कहना है कि हम पद नहीं जोड़ेंगे और ना ही ऐसा कोई विचार है, लेकिन जो पद खाली रह गए उन पर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। लिखा हुआ है कि AIDED JUNIOR भर्ती के 31 मार्च 2022 को रिक्त पदों में विज्ञापित किया गया था, लेकिन उसके बाद ढाई साल बीत बीत जाने के बाद में इस बीच काफ़ी संख्या में शिक्षकों के जो पद हैं वो खाली हो गए, सेवानिवृत्त भी हो गए। ऐसे में अभ्यर्थियों का तर्क है कि वर्तमान में जितने भी पद खाली हैं उन सबको इस भर्ती में शामिल किया जाए। अब AIDED JUNIOR के शिक्षकों के पद तो बढ़ गए, लेकिन इस भर्ती में नहीं जोड़े जाएंगे। लिखा हुआ है कि विज्ञापन में अभी पद घटाने और बढ़ाने को लेकर बात की गई थी। हालांकि जो अधिकारी कहते हैं वो आप सभी को यहाँ से देखें। हालांकि अधिकारियों का मानना है कि अगर बात की जाए दो साल से रिक्त हुए पद जोड़ने पर भविष्य की भर्ती के लिए दो साल से जो पद खाली हुए हैं अगर उनको जोड़ दिया जाता है तो भविष्य की भर्ती के लिए आवेदन करने वाले युवाओं को वंचित होना पड़ेगा। जबकि हकीकत ये है कि पद नहीं जुड़ता है तो सर्वाधिक नुकसान बच्चों का होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर बात की जाए निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम आरटीई एक्ट की बात की जा रही है, उनको जो शिक्षक है वो नहीं मिल पाएंगे। अब यहाँ से नुकसान तो सबको देखने के लिए मिल रहा है। अगर नई भर्तियाँ नहीं होती हैं तो B.Ed/BTC को कुछ नहीं मिलने वाला। तो वहीं दूसरी तरफ अगर भर्ती समय से नहीं होती है तो यहाँ पे जो बेरोजगार जो छोटे-छोटे बच्चे हैं जिनका अधिकार है शिक्षा पाना, उनको यहाँ पे सही शिक्षा नहीं मिल पाएगी। लेकिन इन शॉर्ट मामला ये है कि AIDED JUNIOR शिक्षकों के जो पद हैं वो खाली हैं, पद बढ़ते हुए दिखाई भी दे रहे हैं, लेकिन पुरानी भर्ती में न जोड़कर एक नई AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। वो कितने पदों पर होगा, मान लीजिए 2000 पदों पर भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिली थी, तो इतने ही पद आप सभी को दोबारा से देखने के लिए मिल सकते हैं। तो जो बीएड और बीटीसी अभ्यर्थी हैं अपनी प्रिपरेशन करते रहें आने वाले समय के अंदर। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं TGT PGT के बारे में एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिल रही है। छात्रों को एक बार फिर से बड़ा झटका दे दिया है चयन बोर्ड के माध्यम से। हाल ही में हाईकोर्ट के माध्यम से एक आदेश दिया गया था जिसको लेकर मैंने आप सभी को कहा था कि छात्रों के लिए खुशखबरी है, उसकी वजह भी मैंने आप सभी को बताई थी। लेकिन अब चयन बोर्ड के माध्यम से उस आदेश को लेकर वो खुद कोर्ट जा रहे हैं। अगर वो कोर्ट जाएंगे तो जो छात्रों के लिए खुशखबरी थी वो झटका बन जाएगा, क्योंकि कोर्ट में जाकर मामले अगर छात्रों के खिलाफ आ जाते हैं तो बड़ा झटका और देखने के लिए मिलेगा। उसी के संबंध में यहाँ पे आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि चयन बोर्ड और निदेशालय के बीच में उलझे हुए अभ्यर्थी। हाल ही में हाईकोर्ट के माध्यम से TGT PGT 2016 की भर्ती के लिए एक आदेश दिया गया था कि इस आधार पर जो वेटिंग लिस्ट है वो निकाली जाए, और उन्होंने ये भी कहा था कि 2021 की भर्ती में इसको फॉलो करें, 2022 की में करें, या भविष्य के अंदर अगर कोई और भर्ती आती है तो उसके अंदर भी इसी प्रकार के नियम को फॉलो करके यहाँ पे भर्ती को जो है पूरा किया जाए। अब आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगा कि मामला 2016 प्रतीक्षा सूची को लेकर है। कुछ अभ्यर्थियों के माध्यम से याचिका हाईकोर्ट में दाखिल कर दी गई थी और हाईकोर्ट ने कहा था कि प्रतीक्षा सूची के सभी अभ्यर्थियों को एक साथ काउंसलिंग कराकर नियुक्ति दी जाए। हाई कोर्ट के आदेश पर विद्यालयों में रिक्त पदों की जानकारी चयन बोर्ड को भेजी जा चुकी है और करीब 900 से ज़्यादा जो पद है वो खाली मिले हैं। फिलहाल चयन बोर्ड ने इस मामले को लेकर डबल बेंच में स्पेशल अपील दाखिल कर दी है और अभ्यर्थी नियुक्ति पाने के लिए पहले बने रहे। मतलब अब मामला ये है कि यहाँ पे जो मामला था कहीं ना कहीं भर्ती पूरी होने का, अब चयन बोर्ड फिर से इसको लेकर डबल बेंच चला गया है और छात्रों के लिए बड़ा झटका ये है कि अगर हाई कोर्ट के माध्यम से कोई आदेश छात्रों के खिलाफ दिया गया तो बड़ा नुकसान फिर से होगा, फिर उनको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा और यही उत्तर प्रदेश की भर्तियों में चलता रहता है। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश से निकली एक और नई भर्ती के बारे में, जिसकी जानकारी आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगी। और ये भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिलती है यूपी एमआरसी के माध्यम से, मतलब असिस्टेंट मैनेजर, जूनियर इंजीनियर और भी तमाम पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन है वो जारी किया गया है। 21 से लेकर 28 वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार के पास में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से graduation, civil, electrical, electronics, communication, B BTech की डिग्री अगर आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे लिखी हुई वेबसाइट पर जाएं और आवेदन करें। वीडियो को लाइक करें, साथ ही शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।